तो यार एक और कमाल की वीडियो में आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो है वो अनएक्सपेक्टेड थी, क्योंकि मैं जा कहीं और रहा था, पहुंच कहीं और गया। जी हाँ, बट जहाँ मैं जा रहा था वहाँ भी मैं गया, बट बाद में गया। तो वो कहाँ जा रहा था और कहाँ पहुँच गया वो आपको वीडियो के साथ ही साथ में पता चल जाएगा। तो यार मैं यहाँ से घर से निकला था अपने डेस्टिनेशन की ओर, और, और जो उसी डेस्टिनेशन के बीच में एक और जगह पड़ती है जो कि काफ़ी अमेजिंग है। और शनिवार का दिन था और वहाँ जाना एक मतलब अजूबा ही था, क्योंकि शनिवार के दिन लोग हनुमान जी की पूजा करते हैं और मैं हनुमान जी के पास ही पहुँच गया। जी हाँ, मैं यहाँ पर मेट्रो लेके और सीधा पहुँच गया मैं अपने झंडे वाला मंदिर। जी हाँ, झंडे वाला मंदिर नहीं, स्टेशन गया बाकायदा मैं। तो ये यहाँ पे हमारी मेट्रो आ गई थी और हम लोगों ने ये झंडे वाला स्टेशन पे हम लोग उतरे और फिर वहाँ से नीचे उतर के और पैदल पैदल वॉक करते हुए थोड़ा सा ही आगे बढ़ेंगे तो आपको दिखेगी हनुमान जी की 108 फीट लंबी हनुमान जी की मूर्ति। ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था, क्योंकि इसी के पास से मेरी जो नेक्स्ट ट्रिप थी, मतलब जहाँ मैं जा रहा था वहाँ की बस थी। मुझे नहीं पता था कि वहीं पे ये हनुमान जी का मंदिर है। तो फिर जैसे ही मैं यहाँ पे पहुँचा तो मेरा मन किया कि अभी बस में तो टाइम है, तब तक हम लोग अंदर चलते हैं। फिर मैं वहीं से मैंने प्लान किया और ये कुछ अमेजिंग शॉट्स लेने की कोशिश करी, क्योंकि रात का समय था और मतलब उतनी क्लियर वीडियो नहीं आ पाई, सॉरी फॉर that. But मैंने फुल ट्राई किया था अपनी साइड से कि कुछ अमेजिंग शॉट्स आपको दिखाए जाए, कुछ अमेजिंग चीज़ें। बट जो यहाँ की वाइब्स थी ना यार, मतलब हनुमान जी की 108 फीट लंबी मूर्ति delhi में। तो मैं फिर इसके अंदर जाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मैं इसके पहले बाहर ही बाहर था और फिर मैं सोचता हूँ कि अंदर चला जाए। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ अंदर के एक्सपीरियंस दिखाता हूँ। मतलब यार अंदर जो पॉजिटिव वाइब्स थी वो अलग ही थी, क्योंकि हनुमान जी की मूर्ति थी, उनके नीचे एक मुख बना हुआ था किसी राक्षस का। तो हम लोग इसी मुख के अंदर से आप देख सकते हो कि सबके सभी एंटर कर रहे हैं। तो मैं भी अब वहीं खड़ा होकर अब यही प्लान कर रहा था, एंड then फिर मैं भी एंटर करता हूँ अंदर। जैसे ही आप एंटर करते हो तो फ्रंट पे ही आपको हनुमान जी के दर्शन हो जाते हैं। वहाँ पे मतलब इतनी पॉजिटिव वाइब्स, इतनी मतलब मंत्र जाप वगैरह हो रहे होते हैं। वहाँ पे अखंड रामायण का भी जाप हो रहा होता है, मैं आपको वो भी अभी दिखाता हूँ। ये कुछ इस तरीके का वहाँ माहौल था। सैटरडे था एंड सैटरडे को हनुमान जी के पास मतलब अनप्रिडिक्टेबल मैं चला गया और मतलब मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी भी हुई। और यहाँ पे ये अखंड रामायण जाप हो रहा था, मतलब वो वहाँ पे कंटिन्यू कोई ना कोई पढ़ता ही रहता है रामायण, वो रुकता नहीं है। और यहीं पे मुझे एक और इंटरेस्टिंग चीज़ पता चली कि इस मंदिर के अंदर एक गुफा भी है। जी हाँ, मैं आपको लेके चलता हूँ उस पवित्र गुफा की ओर। तो ये हम लोग नीचे की तरफ गए और यहाँ पे ना सेम वैसे ही है जैसे वहाँ वैष्णो देवी के वहाँ पे है सेम, क्योंकि अंदर फ़ोन वीडियो रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं था, क्योंकि वहाँ पे माँ वैष्णो देवी का छोटा सा मंदिर बना हुआ था। तो मैं आपको सिर्फ इतना ही दिखा सकता हूँ कि मैं जैसे ही उसके अंदर की तरफ गया, तो जैसे ही मैं अंदर बढ़ना शुरू करता हूँ तो फिर वहाँ पे मतलब रिस्ट्रिक्शंस लगना शुरू हो जाते हैं कि आप वीडियो शूट वगैरह मतलब फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक नहीं कर सकते। तो मैं वहाँ से पॉज करके दर्शन करके अच्छे से और मैं फिर आगे की तरफ बाहर की तरफ निकलने लगता हूँ। तो जो बाहर का रास्ता था वो भी सेम गुफा के टाइप में ही था, झुक के चलना पड़ रहा था। मतलब अगर आपने यार delhi में रह के और ये चीज़ एक्सपीरियंस नहीं करी तब तो यार मतलब मैं भी काफ़ी टाइम से हूँ बट मैं आज तक नहीं गया, मेरा ये फ़र्स्ट टाइम था और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा। क्योंकि ये मतलब 108 फीट लंबी हनुमान जी की मूर्ति थी और फिर उसके अंदर जाके हनुमान जी के दर्शन करना, फिर उसके अंदर एक गुफा भी होना जिसके बारे में मतलब मुझे तो नहीं पता था। अगर आपको पता था तो कमेंट कर देना नीचे, क्योंकि मुझे बिल्कुल नहीं पता था। और फिर जैसे ही मैं वहाँ से निकला तो वहाँ से भी एक मुख था, तो मैं उन्हीं के मुख की ओर से निकला और फिर ये ऊपर हमारे हनुमान जी विराज। और वहीं पे ये मंत्र जाप हो रहा था क्योंकि सैटरडे था, शनि मंदिर में मतलब लोग पूजा पाठ करते हैं, वहीं बाहर शनि मंदिर भी है। तो यहाँ पे सब लोग अपनी पूजा पाठ कर रहे, हवन कर रहे थे। और फिर मैं वहाँ से दर्शन करके निकल पड़ा अपनी डेस्टिनेशन की ओर। और ये आप देख सकते हो एक दूर का मतलब अपोजिट साइड वाला फेस था ये, जहाँ से मैं अपनी बस की तरफ बढ़ चुका था। और ये हमारा बस स्टैंड था पास ही पास, और मैं और मेरे दोस्त जाने वाले थे अपनी नेक्स्ट डेस्टिनेशन जो कि थी karol bagh से खाटू श्याम की ओर। जी हाँ, हम लोग खाटू श्याम जा रहे थे। और यार नेक्स्ट वीडियो भी बहुत जल्दी आने वाली है, तो यार नीचे जो लाल बटन का बटन है ना, वो यार सब्सक्राइब का बटन दबा दो, ताकि क्योंकि अमेजिंग अमेजिंग वीडियोस आने वाली हैं।